सुबह सुबह बच्चों को लगती है भूख तो कुछ समझ में नहीं आता है कि हम आज क्या बनाएँ सब्ज़ी बनाने में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ ऐसी सूखी रेसिपी आलू की, जो कि बच्चों को बड़े चाव से खाते हैं और खाने से बिल्कुल भी मना नहीं करेंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ जीरा आलू की रेसिपी और ऐसी रेसिपी है कि आप लगभग पाँच से छः मिनट में इसको बना सकते हैं। और इसमें लगाने जा रही हूँ मैं अजवाइन के पत्तों का बहुत ही अच्छा फ्लेवर, नए तरीके से बनाने जा रही हूँ जीरा आलू की रेसिपी। लंच डिनर हो चाहे ब्रेकफास्ट हो, आप इस रेसिपी को कभी भी ट्राई कर सकते हैं और बहुत ही कम समय में बनती है। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा बोर नहीं करती हूँ, बनाना शुरू करती हूँ जीरा आलू की रेसिपी। यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए थे जिनको कि बॉईल कर लिया था और लहसुन लिया है, हरा लहसुन, अदरक लिया है और यहाँ पे लिए अजवाइन के पत्ती। तो इनको बारीक बारीक कटिंग कर लिया है। दूसरी तरफ मैंने गैस पे रख दिया है पैन गरम करने के लिए। गरम करने के साथ यहाँ पर पैन गरम हो चुका है। तो यहाँ पर सबसे पहले एक से डेढ़ चम्मच मैं यहाँ पर तेल ऐड करूँगी। तिल्ली का तेल यूज़ करने जा रही हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए तेल गरम हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए तेल में झाग भी बनने लगे हैं। तो तिल्ली के तेल का यही फ़ायदा है कि इसमें झाग बनते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा स्टर करूँगी इसको इस तरीके से। देखिए जीरे को थोड़ा सा तड़का लगाने के लिए थोड़ा सा इसको स्टर करना पड़ेगा इस तरीके से चारों चारों तरफ से घुमाकर। तो देखिए यहाँ पर ये जीरे को तड़का लग चुका है बिल्कुल। तो आगे जितने भी इंग्रेडिएंट हैं वो मैं आपको आगे बताती हूँ। तो यहाँ पे जो अदरक है इसको इस पीसेज में काटा है, लंबे लंबे पीसेज में। और इसी के साथ जो लहसुन की कलियाँ हैं, सर्दियों का सीजन है तो हींग है वो ऐड करने जा रही हूँ एक से दो पिंच। और साथ ही साथ लहसुन की कलियाँ जो कि सर्दियों में सबसे ज़्यादा यूज़ में आती है और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होती है। तो यहाँ पर इसी के साथ मैं ऐड कर दूँगी जो मैंने तीन से चार मीडियम साइज़ के आलू लिए थे वो बॉईल करने के लिए रखे थे। बॉईल करके यहाँ पे इस पीसेज में काट लिया है। तो देखिए यहाँ पर आलू को अब हम करेंगे थोड़ा सा चलाएंगे इनको लगातार इस तरीके से। तो चलाने के साथ ही यहाँ पर देखिए ज़्यादा लहसुन को हमें पकाना नहीं है, नहीं तो ये जल जाता है। अदरक को भी ज़्यादा फ्राई नहीं करना है साथ ही साथ। तो देखिए यहाँ पर इसको भी स्टर कर लिया है, लगातार इस तरीके से मिलाते रहना है इसको। मिलाने के बाद ही यहाँ पर अब हम मिलाएंगे जितने भी मसाले हैं वो यहाँ पर सारे मसाले मिलाने हैं। तो नमक ऐड किया यहाँ पे चौथाई चम्मच और रेड चिली ऐड करूँगी यहाँ पर सबसे पहले चौथाई चम्मच रेड चिली। और इसी के साथ यहाँ पर ऐड करूँगी धनिया पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है। और इसी के साथ एक से दो चुटकी हल्दी ऐड की है। तो अब इनको मिला देंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। मसाले को अच्छे तरह से मिलाएंगे। मिलाने के साथ ही देखिए इसका कलर भी हल्का हल्का सा थोड़ा सा चेंज होने लगा है और यहाँ पर मिलाने के साथ ही इसको बीच में एक जगह पर सेट कर देंगे ताकि जो मसाला है वो एक जगह से पक सके। तो सेट करते ही तो यहाँ पर देखिए ये आलू भी अच्छे तरीके से मसाले में मिल चुके हैं और अब यहाँ पर लगाएंगे हम अजवाइन, भुना हुआ अजवाइन है वो यहाँ पर ऐड करने जा रही हूँ चौथाई चम्मच। और ये है अजवाइन के पत्ते, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है जीरा आलू में, तो आप ज़रूर डाल के देखिए और बहुत ही फ़ायदेमंद भी होते हैं। तो एक बार इसको ढककर रख देंगे करीबन थर्टी सेकेंड के लिए, क्योंकि आलू तो बॉयल है, हमें पकाना नहीं है। और साथ ही साथ यहाँ पे एक थर्टी सेकेंड हो चुके हैं तो इसको मिला लेंगे एक बार। तो मिलाने के साथ ही देखिए यहाँ पे मैंने इनको मिला लिया है। और अब इसको थोड़ा सा पकाने के लिए इसको ढककर रखना पड़ेगा हमें करीबन पंद्रह सेकंड के लिए। और यहाँ पर गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बंद और अब हम करेंगे इसकी सर्विंग। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको इसको दिखाती हूँ। मैंने किया कुछ इस तरह से सर्व, इसको पास से दिखाती हूँ आपको जीरा आलू की रेसिपी। अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। तो मैं मिलती हूँ आपसे अगली नेक्स्ट।